Hello students, the Xtra Education channel में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है बिकॉज इस वीडियो में 10th class की जो बुक है social science, उसका एक इम्पोर्टेंट चैप्टर को लेकर आया हूँ। और यह चैप्टर का नाम है भारत में राष्ट्रवाद। और यह चैप्टर हमारा जो 2022 का जो पेपर होने वाला है उसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस चैप्टर से 2 से 3 नंबर बोर्ड एग्जाम में जरूर आएंगे। इस चैप्टर के अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है जो सभी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जैसे कि cbse का term 2 एग्जाम, hbse का बोर्ड, rbse का बोर्ड या फिर up board, सभी बोर्ड के लिए ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है। इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप नहीं करना है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को देना सब्सक्राइब। अब इस चैप्टर का जो पहला प्रश्न है वो ये है, राष्ट्रवाद का क्या अर्थ है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यह हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसीलिए इस प्रश्न को आपको याद रखना है। इसका उत्तर है एक ऐसी भावना जो राष्ट्र को एकता के सूत्र में बांधती है, यानी ऐसी भावना जो राष्ट्र होता है, जो देश होता है, उसकी एक करने में यानी कि उसकी एकता में सूत्र बांधती है, ठीक है ना। उसके बाद उसको अन्य राष्ट्रों के निवासियों से भिन्नता प्रदान करती है, उसे कहते हैं राष्ट्रवाद। क्या कहते हैं उसे? राष्ट्रवाद कहते हैं, ठीक है। अब मैं इसको सरल भाषा में आपको बताऊं राष्ट्रवाद होता क्या है, तो राष्ट्रवाद होता है यानी कि जैसे कि हमारा देश है भारत, अगर हम इससे प्रति स्नेह यानी कि इससे प्रेम करेंगे, इसमें घनिष्ठता दिखाएंगे, ठीक है, इसके जो संविधान है, इसके जो कानून है, उनका पालन पोषण करेंगे और अपने देश के लिए जान की बाजी लड़ाएंगे, ये भी सब एक राष्ट्रवाद होता है, ठीक है ना। यह था इसका फर्स्ट क्वेश्चन यानी कि पहला प्रश्न। उसके बाद सेकंड प्रश्न है, उपनिवेश किसे कहते हैं, यह भी इम्पोर्टेंट है। तो इसका उत्तर है गुलाम देश को उपनिवेश कहा जाता है, यानी कि कहते हैं, ठीक है ना। जो देश गुलाम होते हैं ना उसे उपनिवेश कहा जाता है। जैसे कि हमारा भारत देश 1947 से पहले एक गुलाम देश था, ठीक है ना। उसके बाद थर्ड प्रश्न है, असहयोग आंदोलन किसने चलाया था। ये प्रश्न तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है, इसको आपको याद रखना है। इसका उत्तर है असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी ने चलाया था। किसने चलाया था? महात्मा गांधी ने चलाया था और ये 1920 में चलाया था। कब चलाया था? 1920 में चलाया था यह आंदोलन। उसके बाद जो फोर्थ प्रश्न है इसका, यानी जो चौथा प्रश्न है वो ये है, महात्मा गांधी दक्षिणी अफ्रीका से भारत कब लौटे? तो इसका उत्तर हो जाएगा जनवरी उन्नीस सौ में लौटे थे महात्मा गांधी अफ्रीका से, ठीक है। उसके बाद जो प्रश्न पांचवा, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, रोलट एक्ट क्या था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, और यह प्रश्न भी हमारे जो बोर्ड एग्जाम है उसमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका उत्तर है, यह अंग्रेजों द्वारा बनाया गया एक ऐसा कानून था जिसके अंतर्गत किसी भी भारतीय को बिना कारण बताए बंदी बनाया जा सकता था। यह था रोलट एक्ट, ठीक है ना। यानी कि कोई भी भारतीय उसे बिना किसी कारण के, बिना किसी अंतर्गत के उसे बंदी बनाया जा सकता था। यह कानून था रोलट एक्ट कानून, जो अंग्रेजों द्वारा पास किया गया था, ठीक है। और यह रोलट एक्ट कानून 1919 में पास किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन कब चलाया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1916 में चलाया था गांधी ने सत्याग्रह आंदोलन। उसके बाद प्रश्न सातवां है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका उत्तर है 13 अप्रैल 1919 को हुआ था जलियांवाला बाग का हत्याकांड, ठीक है ना। उसके बाद प्रश्न आठवां है, जलियांवाला बाग कहाँ स्थित है? अब हमें यहाँ स्थान बताना कहाँ पर वह स्थित है जलियांवाला बाग, ठीक है। अमृतसर में, यानी जलियांवाला बाग जो वो अमृतसर में स्थित है, जो पंजाब में है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट पर्सन वो खिलाफत कमेटी का गठन कब किया गया था? तो इसका सही उत्तर 1919 में किया गया था। उसके बाद प्रश्न दसवां, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक का नाम बताओ। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर है महात्मा गांधी। कौन थे? महात्मा गांधी थे हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक। उसके बाद नेक्स्ट है, चौरी चौरा की हिंसक घटना कब घटी? वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। तो इसका सही उत्तर फरवरी 1922 में घटी थी चौरी चौरा की हिंसक घटना, ठीक है ना। और यह जब घटना घटी थी तो गांधी जी ने जो असहयोग जो आंदोलन है ना उसको भी वापस ले लिया था। अगर यहाँ तक आपको थोड़ी सी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को दो सब्सक्राइब, ठीक है। अब इसके जो नेक्स्ट पर्सन है उस पर हम चलते हैं। प्रश्न बारहवां, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब बनाया गया था? तो इसका सही उत्तर वो है 1919 में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उसके बाद चौदहवां जो प्रश्न है वो स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका उत्तर है सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने। किसने किया था स्वराज पार्टी गठन? सी आर दास ने और मोतीलाल नेहरू, इन दोनों ने स्वराज पार्टी का गठन किया था। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस प्रश्न को आपको याद रखना। उसके बाद पंद्रहवां है, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो इसका सही उत्तर 1928 में, ठीक है। और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे सन जॉन साइमन थे इसके अध्यक्ष। उसके बाद इसके जो नेक्स्ट पर्सन वो ये है, भारत ने पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया था? इंपॉर्टेंट पर्सन है, इसका उत्तर है 26 जनवरी 1930 को, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट पर्सन है, दांडी मार्च यानी कि नमक यात्रा कब शुरू किया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। तो इसका सही उत्तर है 12 मार्च 1930 को, यानी दांडी मार्च यानी नमक यात्रा है वो 12 मार्च 1930 को शुरू की गई थी। उसके बाद प्रश्न सत्रहवां है, दांडी यात्रा कब संपन्न हुई? अब हमें संपन्न बताना यानी कब संपन्न हुई, तो इसका उत्तर 6 अप्रैल 1930 को संपन्न हुई थी दांडी यात्रा, ठीक है ना, जबकि शुरुआत 12 मार्च 1930 को हुई थी। उसके बाद इसका जो नेक्स्ट प्रश्न वो है सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो इसका उत्तर है मार्च 1930 में शुरू किया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन, और यह आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया था। किसके द्वारा? महात्मा गांधी द्वारा यह शुरू किया गया था और मार्च 1930 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, दमित वर्ग एसोसिएशन की स्थापना कब और किसने की थी? यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 100% ये प्रश्न एग्जाम में देखने को मिल सकता है। अब इसका उत्तर है 1930 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी। किसने की थी स्थापना? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी और 1930 में की थी इसकी स्थापना, ठीक है ना। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है इसीलिए बार बार कह रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न इस चैप्टर का वो ये है, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका उत्तर है वंदे मातरम। कौन सा गीत है भारत का राष्ट्रीय गीत? वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कब किए? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सितंबर 1932 में पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए यानी कि सिग्नेचर किए। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, जो बाईसवां प्रश्न है वो यह है, भारत के राष्ट्रीय गीत की रचना कब और किसने की थी? यह प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका उत्तर 1870 में बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसकी रचना की थी और 1870 में इसकी रचना की थी। यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आता है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रश्न है, यह प्रश्न यह है, भारत माता की पहली तस्वीर कब और किसने बनाई थी? ठीक है, तो इसका जो उत्तर है यह है 1905 में अवनींद्रनाथ टैगोर ने भारत माता की पहली तस्वीर बनाई थी और ये 1905 में बनाई थी, ठीक है। किसने बनाई थी? अवनींद्रनाथ टैगोर ने यह तस्वीर बनाई थी। उसके बाद चौबीसवां प्रश्न, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो इसका उत्तर 5 मार्च 1931 को हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, गांधी जी द्वारा चंपारण आंदोलन कब चला? तो इसका उत्तर है 1906 में चला था। कब चला था? 1906 में, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, पूर्ण स्वराज्य प्रस्ताव कब पास किया गया? यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यह भी एग्जाम में आ सकता है। इसका उत्तर है दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पास किया गया था, ठीक है ना। उसके बाद अट्ठाईसवां प्रश्न है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर है 12 नवंबर 1930 को।
उसके बाद जो नेक्स्ट पर्सन है, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? अब हमें दूसरा गोलमेज सम्मेलन बताना है, तो इसका उत्तर है 7 सितंबर 1931 को हुआ था, ठीक है ना, दूसरा गोलमेज सम्मेलन। उसके बाद नेक्स्ट पर्सन यानी जो लास्ट पर्सन है वो ये है, तीसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में तुम्हें बताना। देखते हो कितनों का राइट आंसर ठीक आता है, कितनों का गलत। वीडियो अगर यहाँ तक अच्छी लगी तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, वीडियो को लाइक कर दो और चैनल कर दो सब्सक्राइब। इसके अलावा जो ऑल नोटिफिकेशन घंटे उस घंटी को भी दबा दो ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।